Hello friends, welcome to Preparation Hub. मैं आपके लिए vocab पोर्शन लेके आई हूँ, तो without wasting time let's begin. हमारा फर्स्ट वर्ड है एकोमोडेट। अकोमोडेट की स्पेलिंग देख लेते हैं। A double C O double M O A D A T T E, okay, A double C O double M O D A T E, accommodate. Accommodate मतलब अनुकूलन बनाना, अनुकूल बनाना, किसी भी चीज़ को अपने कंफर्टेबल के हिसाब, कंफर्टेबल जैसे जिसमें हम रहें वैसा बनाना उसको, तो अकोमोडेट हो जाता है। अकोमोडेट मतलब अनुकूल बनाना। Synonym देख लेते हैं, domicile, furnish, entertain, shelter. Domicile मतलब जब हम किसी जगह परमानेंट रहते हैं तो वो डोमिसाइल हो जाता है, और जाहिर सी बात है जहाँ हम परमानेंट रहते हैं वो हमारे कंफर्टेबल, हम कंफर्टेबल होते हैं वहाँ पे। जैसे हम कहीं और जाते हैं, थके हुए होते हैं, तो फिर हम अपने जहाँ हम हमेशा रहते हैं वहीं जाना चाहते हैं, because हम कंफर्टेबल होते हैं वहाँ पे, तो डोमिसाइल यूज़ होता है। D O M I C I L E. जैसे हम किसी कंट्री में परमानेंट रह रहे हैं, हम कहीं और नहीं रहते हैं, इसी कंट्री में रहते हैं, तो वो हमारा डोमिसाइल हो जाता है, D O M I C I L E. इसके बाद है furnish, F U R N I S H, sorry F U R N I S H. Furnish मतलब जब हम किसी, जब हम फर्नीचर से घर को डे, डेकोरेट करते हैं तो वो फर्निश करते हैं, या फिर चीज़ों को फर्नीचर से बनवाए होते हैं हर चीज़, तो वो हम फर्निश करते हैं। इसके बाद है entertain, E N T E R T A I N, E N T E R T A I N, entertain. Entertain मतलब कुछ भी मनोरंजन, मनोरंजक बनाना, कुछ भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाना, मज़ेदार बनाना, तो एंटरटेन हो जाएगा। ये भी एक वर्ब है। इसके बाद shelter, S H E L T E R, S H E L T E R, shelter. देखो हम कहते हैं ना कि पुअर्स के लिए कि इन्हें आ, हमें मतलब फूड और शेल्टर प्रोवाइड कराना चाहिए, मतलब कि रहने के लिए छत और खाने के लिए आ, खाना हम हमें इन्हें प्रोवाइड कराना चाहिए। तो वो होता है कि आ, वो शेल्टर होता है। शेल्टर मतलब रहने के लिए कोई जगह जो मतलब एक तरीके से जो धूप से और बारिश से हमें बचाए, वो शेल्टर हो गया। तो इसका Antonyms देख लेते हैं, turn away and turn out. T U R N turn, H sorry A W A Y, turn away. इसके बाद टर्न आउट है। टर्न अवे मतलब to stop looking at somebody और समथिंग, किसी चीज़ की तरफ देखना बंद कर देना या ना ध्यान देना, ओके। या फिर uh, दूसरा मीनिंग होता है इसका अस्वीकार कर देना, कोई भी चीज़ अस्वीकार कर देना। टर्न आउट, ये टर्न अवे और टर्न आउट जो है ना वो फ्रेजल वर्ब है। तो टर्न आउट मतलब भी होता है खाली करना या बाहर निकालना, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं accomplish.
अकॉम्प्लिस मतलब सह अपराधी। अकॉम्प्लिस एक नाउन है। स्पेलिंग देख लेते हैं, A double C O M P L I C E, accomplice. इसमें ए डबल सी है और एम सिंगल है। ओके, स्पेलिंग मस्ट है, देखिए फिर से देख लीजिए, A double C O M P L I C E, accomplice noun है, सह अपराधी। Synonyms देख लेते हैं, helper, associate, assistant, confederate. Helper मतलब जो आ, आपकी हेल्प करे। देखो अकॉम्प्लिस में ना आ, ये होता है कि जैसे हमने कोई क्राइम किया है तो जो हमारा सपोर्ट कर रहा है ना, जो हमारा साथ दे रहा है इस क्राइम करने में, वो हमारा अकॉम्प्लिस हुआ। देखो दो अकॉम्प्लिस होता है, स्पेलिंग पे ध्यान देंगे, ये सी ई है और एक होता है एस एच। एस एच जब लग जाता है ना तो वो वर्ब हो जाता है और अकॉम्प्लिस मतलब कोई काम को पूरा करना, तो वो वर्ब हो जाता है। Synonyms देख लेते हैं, H E L P E R जो हमारा हेल्पर है, जो जो हमारी मदद करता है। इसके बाद associate, A double S O C I A T E, A double S O C I A T E, associate मतलब जो हमसे जुड़ा हुआ हो, जो हमसे कनेक्टेड है, जुड़ा हुआ है, वो एसोसिएट होगा। इसके बाद assistant, A double S I S T A N T, assistant मतलब जो हमारा सहायक है, जो हमारा किसी काम में, जो हमारे काम करने में मदद कर रहा है किसी भी काम को। जो ये ऑफिस वगैरह में ज़्यादा यूज़ हो जाता है कि ये, या फिर शॉप्स वगैरह में जो मेन होते हैं वो अपना असिस्टेंट रखते हैं ताकि काम को आसान बनाया जा सके। बहुत ही ज़्यादा जब बिज़ी शेड्यूल हो जाता है, हेक्टिक हो जाता है, तो फिर लोग चाहते हैं कि थोड़ा मतलब मदद हो जाए, तो वो अपने लिए असिस्टेंट रखते हैं। इसके बाद confederate, C O N F E D E R A T E, confederate जो होता है वो अकॉम्प्लिस से बहुत ही ज़्यादा मिलता जुलता है। कॉन्फेडरेट का मतलब भी वही होता है, मतलब कि जो किसी गलत काम, कोई गलत काम कर रहा है तो उसमें जो उसका साथ देता है वो कॉन्फेडरेट होता है। इसके बाद इसका एंटोनिम देख लेते हैं, ओपोनेंट और ऑब्स्ट्रक्टर। ओपोनेंट की spelling O double P O N E N T, O double P O N E N T, opponent मतलब विरोधी। और obstructor, O B S T R U C T E R, obstructor, O B S T R U C T E R, obstructor मतलब जो हमारा, जो हमारे काम में प्रतिरोधक हो, जो हमारे काम को करने से रोके, वो हो जाता है ऑब्स्ट्रक्टर। इसके बाद एक्यूरेसी। एक्यूरेसी मतलब कितना, कितनी स्पष्टता है, कितना वो सही है, एक्यूरेट है। तो उसमें देखते हैं कि कितना हमारा काम सही है। तो स्पेलिंग इसकी देख लेते हैं, A double C U R A C Y, A double C U R A C Y, accuracy noun है, यथार्थता या सही होना एक्यूरेसी दिखाता है। ओके, Synonyms देख लेते हैं। प्रिसीजन, प्रिसीजन एक नाउन है, स्पेलिंग देख लेते हैं। P R E C I S I O N, P R E C I S I O N. Precision मतलब the quality of being clear and exact, कितना वो क्लियर है, कितना वो एग्जैक्ट है, कितना वो सही है, सटीक है, तो वो प्रिसीजन दिखाता है। इसके बाद है एग्जैक्टनेस। वही एग्जैक्टनेस मतलब कितना सटीक है, बोलते हैं ना ये एकदम एकदम हूबहू एकदम एग्जैक्ट यही है, तो exact E X A C T N E double S, exactness, E X A C T N E double S, exactness. इसके बाद नाइसली, इसके बाद करेक्शन, करेक्शन नहीं है ये करेक्टनेस होगा। ये जो आई ओ एन है इसको एन ई डबल एस कर लेंगे, ये जो आई ओ एन है इसकी जगह N E double S. Okay, थोड़ी सी गंदी राइटिंग है, समझ लीजिएगा आप। Precision, exactness, nice, nicely, correctness. Okay, कितना सही है, कितना यथार्थ है। इसके बाद Antonyms देख लेते हैं इसका, एरर या फिर fault, E double R O R error, F A U L T fault मतलब गलत। एक्यूरेसी दिखाता है कितना सही है, और फिर इसका Synonyms हो जाएगा प्रिसीजन, एग्जैक्टनेस, नाइसली, करेक्टनेस। अब इसका Antonyms देख लेंगे, एरर या फिर फॉल्ट, क्या गलत है। ओके, जब सही है तो कुछ गलत भी होगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एसर्बिक। ओके, एसर्बिक एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कटु या अभद्र, स्पेशली ऑफ कमेंट और style of speaking sharp and forthright. Okay, कोई भी कमेंट या बोलने की आपकी जो शैली है वो बहुत ही तीक्ष्ण हो, बहुत ही आ, बोलते हैं ना, बहुत ही बहुत ही खरा खरा, मतलब बहुत ही बहुत ही रूड तरीके से कुछ बात करना, तो वो एसर्बिक हो जाता है। Synonyms में दिया भी है इसका, देखिए, curt, rude, bitter and acute. C U R T curt, R U D E rude, B I double T E R bitter, A C U T E acute. Curt एक एडजेक्टिव है जो कि short and not polite, okay, जो संक्षिप्त है और बहुत ही ज़्यादा रूखा हुआ है, सही नहीं है। जैसे कह सकते हैं ना, she gave him a curt reply and slam the phone down, मतलब कि उसने बहुत ही रूड तरीके से, बहुत ही गलत तरीके से, रूखे तरीके से जवाब दिया और अपना फ़ोन पटक दिया वहीं पे, तो ये कर्ट होगा। I give you a example ताकि आप समझ सकें। इसके बाद रूड, रूड तो जानते ही बहुत ही गंदे तरीके से बात करना, व्यवहार करना, तो वो रूड हो जाएगा कि आपको बहुत ही रूड बिहेवियर है, तो रूड मतलब बहुत ही ख़राब। बिटर मतलब कड़वा, और ये टेस्ट के लिए भी होता है और आपके बिहेवियर के लिए, दोनों के लिए बिटर होता है। एक्यूट मतलब बहुत ही तीक्ष्ण, बहुत ही तीव्र, A C U T E, cute. इसके बाद माइल्ड और मॉडेस्ट इसके एंटोनिम है। माइल्ड मतलब बहुत ही हल्का, कहते हैं ना कि बहुत ही हल्का दर्द है, बहुत तेज़ दर्द नहीं है कि मतलब इनटॉलरेबल है, मतलब टॉलरेट कर सकते हैं ऐसा दर्द है, हल्का हल्का दर्द है, तो बोलते हैं माइल्ड पेन है, बहुत ही माइल्ड पेन है, माइल्ड है, हल्का। ओके, नेक्स्ट है modest. Modest, M O D E S T, modest मतलब बहुत ही विनम्र, जो बहुत ही गुस्सा ना हो, एकदम शांत उसका बिहेवियर हो, आ, कुछ भी कह दे वो आराम से हाँ सुन ले कि सब ठीक है, चलो ठीक है, हम मतलब बिल्कुल भी गुस्सा नहीं हो, तो वो मॉडेस्ट हो जाता है। इसके बाद है acquaint, A C Q U A I N T, acquaint, A C Q U A I N T, acquaint एक वर्ब है जिसका मतलब अवगत कराना या किसी से परिचित, परिचय कराना, तो वो एक्वेंट हो गया। सिनोनिम देख लेते हैं, अकस्टम, फैमिलियराइज, हैबिचुएट, इंट्रोड्यूस। एकस्टम मतलब किसी चीज़ में जब लोग अभ्यस्त हो जाते हैं ना, तो वो एकस्टम यूज़ करते हैं। A double C U S T O M, accustom. देखो अकस्टम तभी होगा जब किसी चीज़ से आप फैमिलियर होंगे, ओके, फैमिलियर होंगे तभी तो आप अकस्टम होंगे। A double C U S T O M. इसके बाद फैमिलियराइज, फैमिलियराइज मतलब वही परिचय कराना, F A M I L I A R I Z E, F A M I L I A R I Z E, familiarise. इसके बाद है habituate, H A B I T U A T E, A H A B I T U A T E, habituate मतलब वही होता है जो अकस्टम का सेंस देता है, हैबिचुएट मतलब किसी चीज़ में अभ्यस्त होना। इसके बाद इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस मतलब परिचय कराना, I N T R O D U C E, I N T R O D U C E, introduce परिचय कराना। अब इसका एंटोनिम देख लेते हैं, कंसील, हाइड, मिसरिप्रेजेंट, विदहोल्ड।
Conceal, C O N C E A L, conceal मतलब कुछ भी हाइड करना, छुपाना। ओके, जब या तो जब किसी से हम परिचय कराते हैं, अवगत कराते हैं, तो एक तरीके से उसको खोलते हैं, उसके बारे में बताते हैं, वो क्या है, कैसा है, ये चीज़ हम बताते हैं। और इसका एंटोनिम है तो हम वो चीज़ छुपाते हैं, कंसील करते हैं, हाइड करते हैं। ओके, मिसरिप्रेजेंट या फिर गलत तरीके से प्रदर्शित करते हैं, वो सही तरीके से नहीं प्रदर्शित करते, तो मिसरिप्रेजेंट होता है। M I S R E P R E S E N T, mis misrepresent generally होता है डिसीव करने के लिए, किसी को धोखा देने के लिए मिसरिप्रेजेंट करते हैं, गलत तरीके से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट है एक्विटल। एक्विटल एक नाउन है, स्पेलिंग देख लेते हैं। A C Q U I double T A L, A C Q U I double T A L. Acquittal एक नाउन है जिसका मतलब होता है बरी या छुटकारा, या फिर किसी जैसे कुछ चार्ज लगे हैं, ब्लेम लगा है, तो अब जब कंफर्म हो जाए कि नहीं ये चा, चार्ज आपसे हट रहे हैं, आपने ये गलती नहीं की है, तो वो एक्विटल होता है, आप तो उस दोष से छुटकारा पा जाते हैं, एक्विटल। सिनोनिम देख लेते हैं, रिलीज, लिबरेशन, क्लियरेंस। रिलीज मतलब छूटना, R E L E A S E, जब आप बरी होंगे, किसी ब्लेम से छूटेंगे, वही हो गया छुटकारा, R E L E A S E. इसके बाद लिबरेशन मतलब स्वतंत्रता, L I B E R A T I O N, liberation. Clearance मतलब स्पष्टता, C L E A R A N C E, clearance. इसके बाद इसका एंटोनिम देख लेते हैं, कन्विक्शन या पनिशमेंट। कन्विक्शन या punishment, C O N V I C T I O N, conviction. Conviction तब यूज़ होता है जब आपके ऊपर जो चार्जेस लगे हैं वो कंफर्म हो जाए कि जनरली कोर्ट में यूज़ होता है, चार्जेस कंफर्म हो जाते हैं उस टाइम यूज़ करते हैं। The action of finding somebody guilty of crime in a court of law. जैसे बोलते हैं कि किसी इंसान का दोष सिद्धि एक तरीके से कह सकते हैं। एक एग्जांपल इसका देख देख लेते हैं। He has several previous conviction for burglary, मतलब पहले भी इसके कई सारे जो है सेंधमारी के इसके ऊपर चार्जेस लगे हैं, मतलब दोषी पाया गया है ये इंसान, तो वो हो जाएगा कन्विक्शन। इसके बाद पनिशमेंट, जब आप दोषी पाया जाएगा आपको तभी तो आपको पनिशमेंट मिलेगी। तो स्पेलिंग हो जाएगी इसकी P O N I S H M E N T, punishment. Next देख लेते हैं, एक्रू, ओके, एक्रू एक वर्ब है जिसका मतलब होता है बढ़ना, वृद्धि होना, वो जाता है एक्रू। एक्रू का वो आ, मतलब कोई भी चीज़ बढ़ना, जैसे आ, देख लेते to increase up over a period of time, एक समय के साथ कोई भी चीज़ जब चीज़ों में बढ़ोतरी होती है तो उसे एक्रू कहते हैं। सिनोनिम देख लेते हैं, accumulate, amass, gather, increase. Accumulate, amass, gather, increase. Accumulate की स्पेलिंग देख लेते हैं, A double C U M U L A T E, double C है और एम सिंगल है, A double C U M U L A T E, accumulate. Accumulate मतलब भी संचय करना, कुछ गैदर करना, इकट्ठा करना, तो वो हो जाता है accumulate. Amass, A M A double S, amass मतलब भी चीज़ों को इकट्ठा करना। इसके बाद नेक्स्ट है गैदर। गैदर भी इकट्ठा ही करना होता है, डिक्रीज मतलब बढ़ना होता है। इसका एंटोनिम देख लेते हैं, डिक्रीज या फिर लूज। लूज मतलब कुछ खोना, डिक्रीज मतलब आ, कम होना, D E C R E A S E, decrease. इसका नेक्स्ट हम चलते हैं एक्यूजेशन। एक्यूजेशन एक नाउन है जिसका मतलब दोषारोपण या अभियोग, किसी के ऊपर कुछ ब्लेम लगाना। जब किसी के ऊपर कुछ ब्लेम करते हैं तो उस प्रोसेस को एक्यूजेशन कहते हैं। सिनोनिम देख लेते हैं, indictment, impeachment, charge, blame. Indictment spelling I N D I C T M E N T, indictment मतलब भी दोषारोपण ही होता है, किसी के ऊपर कुछ चार्ज लगाना या ब्लेम लगाना। इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट जनरली कॉन्स्टिट्यूशन में यूज़ होता है। हम जब भी कुछ जैसे जो हमारा प्रेसिडेंट होता है उसके ऊपर जब हम देखते हैं कि वो सही नहीं कर रहा है, कुछ गलतियाँ कर रहा है या कॉन्स्टिट्यूशन का अपमान कर रहा है या कुछ भी होता है तो लोग तो उस पर जो पार्लियामेंट होता है ना वो इम्पीच उसे तो इम्पीचमेंट लगाता है, तो इम्पीच करता है उसे, तो अभियोग लगाता है। तो वहाँ पे ये वर्ड यूज़ होता है दोषारोपण का, I M P E A C H M E N T, impeachment. इसके बाद नेक्स्ट है चार्ज। चार्ज हम जनरली देखो पुलिस केस में बहुत सुनते हैं ना, इनके ऊपर ये ये चार्जेस हैं, ये ये ब्लेम लगा है इनके ऊपर, इन्होंने ऐसा ऐसा क्राइम किया है तो ये ये चार्जेस लगे हैं। तो चार्जेस मतलब चार्ज मतलब भी एक तरीके से दोषारोपण कि इनके ऊपर दोष ये ये क्राइम करने का ब्लेम लगा हुआ है इनके ऊपर, कि मतलब कि इनके ऊपर दोष लगाया गया है।
इसके बाद नेक्स्ट है blame, B L A M E, blame. Blame मतलब किस, ब्लेम जनरली हम यूज़ करते हैं कि इन, इस, इसने ऐसा किया है, इसने वैसा किया है, किसी को, किसी को किसी चीज़ का कारण बताना कि इसने ऐसा गलत किया है, तो वो ब्लेम हो जाता है। नेक्स्ट है इसका एंटोनिम डिफेंस या save. D E F E N C E, defence मतलब बचाना। डिफेंस मतलब हम लोग जनरली यूज़ करते हैं अपनी, जैसे कि हम, मैं कि, कोई है किसी के फेवर में बात करना और उसका सपोर्ट करना, तो ये डिफेंस करते हैं उसको, चाहे वो गलत ही किया हो या सही किया हो, हम उसको डिफेंस करते हैं अपनी तरफ से, तो बचाते हैं। Save, S A V E, save को ही थोड़ा अच्छा वर्ड एक तरीके से डिफेंस कर लेते हैं। एक्रिड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब तीक्ष्ण या बहुत तीखा। Okay, acrid. Acrid having a strong and bitter smell और टेस्ट that is unpleasant. जैसे कि कोई जो स्मेल है या फिर टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा कड़वा होना, बहुत ही ज़्यादा तीखा होना, तेज होना, और जो कि बहुत ही ज़्यादा अनप्लीजेंट है, बहुत ही ज़्यादा बुरा है, तो वो एक्रिड हो गया। Synonyms इसका देख लेते हैं, bitter, pungent, acrimonious, sharp. Bitter, pungent, acrimonious, sharp. Bitter B I double T E R, pungent P U N G E N T, acrimonious A C R I M O N I O U S, इसके बाद sharp S H A R P, sharp. Bitter मतलब कड़वा, पंजेंट मतलब generally used about smell, smell के लिए जनरली यूज़ होता है, वेरी स्ट्रॉन्ग जो बहुत ही ज़्यादा तेज होता है उसके लिए पंजेंट यूज़ करते हैं। एक्रीमो एक्रीमोनियस मतलब बहुत ही क्रोधपूर्ण या कटुता युक्त, बहुत ही ज़्यादा बुरा, तो वो एक्रीमोनियस होता है। A C R I M O N I O U S, sharp मतलब भी बहुत ही ज़्यादा तीखा, बहुत ही ज़्यादा तेज। एंटोनिम देख लेते हैं, स्वीट एंड माइल्ड। स्वीट मतलब बहुत ही ज़्यादा कह रहते हैं मीठा या प्यारा। इसके बाद माइल्ड मतलब वही हल्का, बताया था ना अभी थोड़ी देर पहले, माइल्ड पेन, बहुत ही हल्का दर्द है, जिस टॉलरेबल है, हाँ इनटॉलरेबल नहीं है, तो ये एक्रिड हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, ये हमारी लास्ट स्लाइड है। एक्यूमेन। एक्यूमेन एक्यूमेन एक नाउन है जिसका मतलब होता है विवेक या फिर कुशाग्र बुद्धि, मतलब बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, बहुत ही ज़्यादा समझदार है, बहुत ही तेज है, तो वो एक्यूमेन होगा, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है।
Synonym sagacity, sharpness, talent, perception. देखो सैगेसिटी मतलब बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान, ये बहुत ही अच्छा वर्ड है। बोलते हैं ना ही इज़ वेरी सैगेसियस, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है, विवेकी है, बहुत ही ज़्यादा समझदार है, सैगेसियस। ये सैगेसियस एक एडजेक्टिव हो जाएगा। तो स्पेलिंग देख लेते हैं सैगेसिटी की, बुद्धिमत्ता की, S A G A C I T Y, sagacity. इसके बाद शार्पनेस मतलब बहुत ही ज़्यादा, कहते हैं ना कि ये बच्चा बहुत ही ज़्यादा शार्प है, इससे कुछ बच के नहीं जा सकता, बहुत ही तेज़ है ये, तुरंत पकड़ लेता है। तो शार्पनेस बहुत ही ज़्यादा जो तेज होता है, S H A R P N E double S, sharpness. इसके बाद टैलेंट, टैलेंट मतलब तो नॉर्मली सभी समझते हैं, टैलेंट मतलब बहुत ही ज़्यादा जो समझदार है, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है टैलेंट, या फिर उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा किसी चीज़ की क्वालिटी बहुत ज़्यादा है, तो वो talent, T A L E N T, किसी भी काम में उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब परसेप्शन, परसेप्शन जो है वो इसका दो मीनिंग होता है। एक होता है जो होता है नज़रिया या दृष्टिकोण, मतलब कि आपका नज़रिया क्या है, आपका परसेप्शन क्या है, what's your perception of the situation, इस सिचुएशन की जो इस सिचुएशन में आपका नज़रिया क्या है या दृष्टिकोण क्या है, तो ये एक परसेप्शन हो गया। दूसरा परसेप्शन होगा the ability to notice और अंडरस्टैंड समथिंग, मतलब कि जो चीज़ है उसको समझने की या नोटिस करने की जो आपके अंदर क्षमता है वो जो वो परसेप्शन को दिखाता है। इसका Antonyms देख लेते हैं, स्टुपिडिटी, फुलिशनेस, नॉर्मल वर्ड है, S T U P I D I T Y, foolishness की F double O L I S H N E double S, मूर्खतापूर्ण, बहुत ही बेवकूफ़ी भरा। नेक्स्ट है एडामेंट। एडामेंट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है हठीला या जिद्दी या ऑब्स्टिनेट या फिर रिजोल्यूट, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी। ऑब्स्टिनेट का मतलब भी ज़िद्दी होता है और रिजोल्यूट मतलब भी बहुत ही दृढ़ या फिर जो अपने डिसीज़न पे जो बना रहे, बहुत डिटरमिन्ड रहे, तो वो रिजोल्यूट हो जाता है। Synonyms देख लेते हैं इसका, stubborn, persistent, rigid, unyielding. Stubborn मतलब बहुत ही ज़िद्दी, बोलते हैं ना कि हमारे घर का सबसे शैतान बच्चा है और बहुत ही ज़्यादा स्टबर्न है, बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी है, तो स्टबर्न हो गया। परसिस्टेंट जो परसिस्टेंट का भी दो मीनिंग होता है। एक होता है determined to continue doing something even though people say that you are wrong और that you can not do it. मतलब कि बहुत ही ज़्यादा जो काम को अपने लेके डिटरमिन हो, चाहे कि लोग उसे आ, कितना भी कहें कि तुम नहीं कर सकते हो या तुम्हारे कैप मतलब तुम्हारे तुम कैपेबल नहीं हो इस काम को करने के लिए, फिर भी वो जो इंसान लगातार लगा रहे तो उसको परसिस्टेंट कहते हैं। तो यहाँ पे तो ये जिद्दी का सेंस नहीं दे रहा है, तो इसका जो नेक्स्ट मीनिंग होता है वो किसी वो जो lasting for a long time और हैपनिंग ऑफन, मतलब कि नहीं ये जिद्दी का दे रहा था और जो अब है वो lasting for a long time and और हैपनिंग ऑफन, जो मतलब काफ़ी समय से लगातार चल रहा है या फिर जो अक्सर होता रहता है, तो उसके लिए भी परसिस्टेंट बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है रिजिड। रिजिड मतलब वही होता है बहुत सख्त। इसके बाद unyielding, U N Y I E L D I N G, जिसे झुकाया ना जाके सके और जो बहुत ही ज़्यादा सख्त हो, अनयील्डिंग होता है। Antonyms इसका ओबीडियंट एंड लेनियंट। ओबीडियंट मतलब जो हर बात को माने वो ओबीडियंट हो गया, स्पेलिंग मस्ट है O B E D I E N T. इसके बाद लेनियंट, लेनियंट मतलब बहुत ही ज़्यादा उदार है, L E N I E N T, lenient. Next word है हमारा एडेप्टेबल। एडेप्टेबल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है अनुकूलनीय या फिर बदलने योग्य। तीन वर्ड होते हैं, एडेप्ट, एडॉप्ट और अडेप्ट। तो जो एडॉप्ट एडेप्ट होता है वो मतलब किसी चीज़ को अपने हिसाब से बनाना या अनुकूल बनाना, वो एडेप्ट होता है। कि जैसे हम आ, किसी भी चीज़ माहौल में बदल जाते हैं, उस हिसाब से हो जाते हो जाते हैं। ये एड ये एडेप्ट है अनुकूलनीय बनाना। और इसके बाद होता है एडॉप्ट। एडॉप्ट मतलब गोद लेना, जैसे कि हम बच्चा अडॉप्ट करते हैं, गोद लेते हैं। इसके बाद होता है adept, A D E P T. Adept मतलब निपुण, बहुत ही ज़्यादा किसी काम में स्किल्ड, प्रैक्टिस्ड, वो हो जाता है एडेप्ट। स्पेलिंग मस्ट है, A D A P T, adapt, A adapt, फिर adopt A D O P T और adept A D E P T, adept. पहला पहले का मतलब अनुकूलनीय बनाना, दूसरे का मतलब होता है आ, गोद लेना, और तीसरे का मतलब होता है आ, निपुण, बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड। तो यहाँ पे हम एडेप्टेबल की बात कर रहे थे, अनुकूलनीय या बदलने योग्य। तो इसका सिनोनिम हो जाएगा अमेंडेबल, जो सुधारा जा सके। एडॉप्टेबल, देखो यहाँ पे एडॉप्टेबल एडेप्टेबल दोनों जो है सिनोनिम दिए हैं। यही होता है सिनोनिम में सिमिलर वर्ड्स होते हैं, वो लगभग मिलते जुलते होते हैं, एकदम एग्जैक्ट वही नहीं होते हैं, मिलते जुलते होते हैं। तो एडॉप्टेबल मतलब कि जो है जो एडॉप्ट करने लायक है। एडजस्टेबल जो एडजस्ट करने के लायक है कि एडजस्ट कर सकते हैं हम यहाँ पे, तो वो एडजस्टेबल है। Antonyms देख लेते हैं, रिजिड एंड कांस्टेंट। यहाँ डी हो जाएगा, अभी पहले भी मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाया था। रिजिड, ये देखिए ऊपर है ना, ये स्पेलिंग होगी इसकी R I ji I D, यहाँ टी की जगह डी होगा। रिजिड मतलब बहुत ही ज़्यादा सख्त, और कांस्टेंट, कांस्टेंट मतलब जो स्थिर रहे, जो परिवर्तन जिसमें ना हो वो कांस्टेंट है। ओके, आज के लिए बस इतना ही। Thank you guys, please like share and subscribe, because अगर आप लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो फिर हमारा, हम मोटिवेट होते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको और अच्छी से अच्छी वीडियोस प्रोवाइड कराएं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you guys.